जैसे कि आप देख सकते हो दोस्तों, ये एक एलईडी टीवी है जो कि बिगड़ चुका है और इसका जो mother board है वो इसी से प्रॉब्लम है, क्योंकि सारा का सारा तो प्रॉब्लम उसी से होगा, क्योंकि इसका डिस्प्ले सही है, डिस्प्ले में इसका कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। तो मैं इसको mother board को मैं देख सकते हो मैं बाहर निकाल चुका हूँ। अब इसको मैं क्या करूँगा कि पूरा का पूरा मैं इसको बहुत अच्छे तरीके से इसको मैं वॉश करूँगा, क्योंकि SkElectronic जो हैं उनको भी इसी प्रॉब्लम था, तो शायद मेरा भी यही प्रॉब्लम हो जाए, तो मतलब वो होगा तो शायद ठीक हो जाएगा, बट अगर ऐसा प्रॉब्लम नहीं रहेगा तो ये चालू नहीं होगा। बट ये क्या होता है ना कि चालू होता है बट होने के बाद थोड़ा देर के बाद बंद हो जाता है, ऐसा इसमें प्रॉब्लम है। तो चलिए इसको मैं बढ़िया से पहले वॉश कर देता हूँ, फिर इसको बढ़िया से सुखाना पड़ेगा। सुखाने के बाद मैं इसको मैं लगाऊंगा, फिर देखता हूँ इसमें क्या होता है, चालू होता है या नहीं होता है, और ऐसा करना ठीक है या नहीं है, फिर मैं आपको बताऊँगा, ठीक है। तो चलिए इसको मैं पहले वॉश करता हूँ। तो जैसे कि देख सकते हो दोस्तों, इसको मैं बहुत ही बेहतर रूप से अच्छे से सफाई कर रहा हूँ। जो भी इसमें डस्ट पड़ा हुआ है या कहीं भी अगर नमी के चलते कहीं पे शॉर्ट हो रहा होगा तो वो भी इससे ऐसा करने से शायद ख़त्म हो जाए। इसके बारे में मेरे को इस टीवी के बोर्ड के बारे में उतना नॉलेज नहीं है, बट मैं किन्हीं दूसरे के देखकर ये प्रक्रिया कर रहा हूँ, ठीक है। और वो हैं SkElectronic, जो कि बहुत ही अच्छा है, उनको पास में नॉलेज है। और ऐसी बात नहीं कि ये चालू नहीं होगा तो वो उनका जो उपाय है वो गलत है, ऐसा भी नहीं है। ये उपाय सही ही होगा, बट मेरा चालू नहीं हुआ इसका मतलब ये नहीं कि उपाय गलत हुआ, ऐसा भी बात नहीं है, ठीक है। जैसे कि आप देख सकते हो मैं इसको बहुत ही अच्छी तरीके से साफ़ कर रहा हूँ, बट इसको मैं लास्ट में मैं लगाया, बट लगाने के बाद मैं उसका वीडियो मैं नहीं बना पाया। लेकिन मैं आपको बता देता हूँ कि लास्ट में भी ये मेरा जो टीवी था वो चालू नहीं हुआ था, ठीक है। Thank you.